साथियों, पशु साथियों, आपके पास अगर गाय है, भैंस है, आप उसका अडर बढ़ाना चाहते हो, जिसको लेवटी थनगादी बोलते हैं, या बकरी आपके पास, ये तीनों दुधारू गाय और भैंस बकरी है। मैं इसके लिए आपको पार्ट नंबर फोर आज बता रहा हूँ। ये मेरा पार्ट नंबर चार हो गया दोस्तों, ठीक, यानी कि आज पार्ट नंबर चार है। तो गाय का अगर आप अडर बनाना चाहते हो, भैंस का अडर बनाना चाहते हो, बकरी का अडर बनाना चाहते हो, तो किस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं मात्र बीस दिनों में। यानी कि अगर आपकी गाय गाभन है, आप उसको ब्याने बीस दिन बचे हुए हैं, तो आप उसका अडर बीस दिन में कैसे बढ़ा सकते हो, आप उसका फिफ्टी परसेंट अडर बढ़ा सकते हो बीस दिनों में। ऐसा हम उसको क्या फीड दें जिससे हमारा जो पशु का अडर है बहुत ज़बरदस्त बढ़ जाए। तो आइए दोस्तों उस फॉर्मूले को हम जानते हैं। सबसे पहले मैं लेना है आपको सतावर। मैं आपको बार बार बोलता हूँ पशु सतावर आपको लेना है कौन सी, पीली सतावर, पीली सतावर लेना और मात्र बीस दिन देना है आपको। बीस दिन का मैं आपको कोटा बता रहा हूँ, ठीक, आपको बीस दिन देना है। पीली सतावर आपको लेनी पशुपालन। दूसरा आपको लेना है मेथी, ठीक दोस्तों, कितनी मात्रा लेना है मैं आपको भी बताता हूँ। मेथी दाना आपको लेना, ठीक पशुपालन हो। तीसरा आपको लेना पशुपालन हो आ, ओ, आंवला, आंवला आपको लेना पशुपालन, ठीक, आंवला, ठीक पशुपालन। चौथे नंबर आपको लेना पशुपालन हल्दी, ठीक पशुपालन, हल्दी आपको लेनी है। पांचवें नंबर पर मैं बात करूंगा, यानी कि सात चीज़ आपको इसमें डालना है। मैं चार चीज़ आपको बता दूँ, इसे आपको क्या क्या लेना है पहले आप बस सुन लें। सतावर आपको लेना है पाँच सौ ग्राम, ठीक पशुपालक भाइयों। मेथी दाना दो के जी आपको लेना है पशुपालक भाइयों, ठीक। आंवला आपको ढाई सौ ग्राम लेना है पशुपालक भाइयों। हल्दी आपको आधा किलो लेना है, यानी पाँच सौ ग्राम लेना है पशुपालक, ठीक। यानी कि पीली सतावर आपके पास हो गई कितना, पाँच सौ ग्राम। मेथी दाना हो गया आपके पास कितना, दो के जी। आंवला कितना हो गया, ढाई सौ ग्राम। हल्दी कितना हो गया पशुपालक, पाँच सौ ग्राम। आप सतावर को अच्छे तरीके से मिक्सअप में ग्राइंडर कर लें, मेथी दाने को अच्छे तरीके से आप इसको पाउडर बना लें। जो आपके पास आंवला है, विटामिन कैल्शियम इसे भरपूर मात्रा में होता है, आप इसको भी अच्छे तरीके से आप चूर्ण बना लें। हल्दी आपके पास पाउडर हो गई पशुपालक भाइयों, तो आपने इसका चूर्ण बना लिया, मेथी का चूर्ण बना लिया, आंवले का चूर्ण बना लिया, तो आपके पास ये तैयार हो गया पशुपालक भाइयों। हल्दी आपका ड्राई में ही है, हल्दी आपका पाउडर है। अब बात करते हैं सर जी इसमें और क्या क्या ऐड करना है, यानी कि मैंने आपको सात चीज़ बताया था। पांचवें आपको पशुपालक लेना है आपको सौंफ, ठीक, सौंफ किस लिए लेना है मैं आपको बता रहा हूँ। छठा आपको लेना है जीरा, आपके पास जो किराना स्टोर में जो जीरा उपलब्ध है आपको जीरा लेना पसंद। और साथ में आपको लेना है मुलेठी, ठीक, मुलेठी आपको लेनी पशुपालक, मुलेठी। तो बस सौंफ आपको लेना है कितना, पाँच सौ ग्राम आपको सौंफ लेना है पशुपालक। सौंफ आपको पता होगा कि सौंफ हर एक दुकान पर उपलब्ध होता है। आपको ये चीज अच्छी जानकारी होनी चाहिए पशुपालक, जिस पशु के थन में, जिस पशु के दूध निकालने में कोई समस्या आती है या किसी भी तरह के थन में संबंधित कोई समस्या होती है, तो यहाँ पर अगर आप सौंफ का कर देते हो तो पशु का वो एंटीबायोटिक बहुत अच्छे तरीके से काम करता है, मिल्क वैन उसका पूरा ओपन हो जाता है। तो इसलिए हमें सौंफ की मात्रा बराबर पाँच सौ ग्राम हमें देनी है। उसके पास जीरा आपको कम से कम पाँच सौ ग्राम जीरा आपको डालना है पशुपालक, ठीक। जीरा आपके पास वही किराना स्टोर जो आपके पास दुकान उपलब्ध होगा जीरा, आपको वही जीरा लेना है पशुपालक। और आपको लेना मुलेठी कितना, सौ ग्राम, इससे ज़्यादा आप यूज़ ना करें, सौ ग्राम बस इससे ज़्यादा आप ना दें।
आप सबका अच्छे तरीके से पाउडर बना लें, यानी कि चूर्ण बना लें। आपके पास जब ये चूर्ण तैयार हो जाए पशुपालक, इतने सारा मटेरियल जो सात फॉर्मूले मैंने आपको बताया, इसका चूर्ण आपको अच्छे से तैयार करना। अब बात करते हैं देना कितनी मात्रा में, देना कितने दिनों तक है। अगर हम टोटल अगर अनुपात लगाएं तो सारे रॉ मटेरियल का यानी कि जो हमारे पास जो तैयार हुआ कम से कम चार के जी का, चार के जी से लेकर पाँच के जी तक का है पूरा तैयार हो गया हमारे पास। आपको देना बीस दिन तक है, ठीक पशुपालक, आप इसको बीस दिन सुबह शाम, ठीक पशुपालक हो गया, ढाई सौ ग्राम आप देना स्टार्ट कर दें, यानी ढाई सौ ग्राम से अगर आज आपने ढाई सौ ग्राम सुबह में दिया है तो ढाई सौ ग्राम आप शाम में भी दे दें पशुपालक, ठीक। मैक्सिमम कोशिश करें आप 200 ग्राम से देने का शुरुआत करना पशुपालक भाइयों, ठीक। आपको 200 ग्राम गाय को, 200 ग्राम भैंस को देना है। ये थोड़ा कॉस्टली हो सकता है, ये थोड़ा महंगा हो पड़ सकता है, लेकिन इसका रिजल्ट आपको देखने के लिए बहुत ज़बरदस्त मिलेगा दोस्तों। साथियों अब बात करते हैं फीड में, कौन से फीड हम इसको दे सकते हैं और बकरी को कितना देना है। आपने समझ लिया सर जी, गाय को भैंस को आपने समझ लिया कि 200 ग्राम से हमें स्टार्ट करना है, ठीक। 200 ग्राम मान लीजिए अप्रोक्स आप स्टार्ट कर रहे हो दोस्तों, अप्रोक्स 200 ग्राम से हम स्टार्ट कर रहे हैं। बकरी की अगर बात करते हैं दोस्तों तो आपको बकरी को मात्र 50 ग्राम देना है दोस्तों, यानी कि 25 ग्राम सुबह, 25 ग्राम शाम देना आपको, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आप जानते हो बकरी एक बार में तीन तीन बच्चे जब देती है तो उसको दूध वहाँ पे पूर्ति करना होता है दोस्तों। तो आप 25-25 ग्राम सुबह देना स्टार्ट कर दें, शाम में देना स्टार्ट कर दें, जिससे बकरी का दूध अच्छा खासा ग्रो कर जाएगा। अगर आपकी पहली ब्यात में, यानी पहली नस्ल, यानी कि जो पहली ब्यात में अगर आपके पास गाय है, यानी कि फर्स्ट टाइम वो ब्याह रही है, आप उसके ऊपर इसको दे सकते हो। गाय अगर ब्याह चुकी है, अगर ब्याने वाली है, यानी कि 20 दिन उस ब्याह चुकी है, यानी कि 20 दिन बचे हुए हैं, बाकी है, यानी 20 दिन बच्चा देने बाकी है, तो आप इस फॉर्मूले का यूज करोगे, आपको रिजल्ट देखेंगे हंड्रेड परसेंट अच्छा मिलेगा दोस्तों। साथ साथ पशुपालक, आप कोई पशुपालक बोलेगा सर जी मेरी गाय ने बच्चा दे दिया या भैंस ने बच्चा दे दिया, मुझे उसको पालना है, तो आप इस फॉर्मूले का यूज अगर करना चाहते हो पशु, थोड़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ, बीस दिन आपको इसमें यूज नहीं करना है, आपको इसमें ज़्यादा यूज करना हो तीस से पैंतीस दिन, ठीक दोस्तों, मैं आपको ले तीस से पैंतीस दिन आपको यहाँ पे देना होगा। बीस दिन बच्चा देने से पहले आपको शुरू कर दें, ठीक दोस्तों, और बच्चा देने के बाद मैं आपको बच्चा देने के बाद यहाँ पे देना, कितना तीस से पैंतीस दिन आपको देना। तो पशु सबसे बड़ी चीज मैं आपको बताना चाहूँ, आप किसी भी किसान से अगर आप गाय को खरीदते हो या भैंस को खरीदते हो, सबसे पहले जो नजर पड़ता है, गाय दुबली हो चलेगा, पतली हो मोटी हो कोई दिक्कत नहीं, सबसे बड़ी चीज आती है उसका अडर, उसका थन लेवटी बनावट कैसा है, यानी जो थन में उसका दूध कितना हो सकता है, भैंस में उसका थन में लेवटी में दूध कितना कर सकती हो, गादी उसका कितना बड़ा है, तो इस सब कुछ देख के दोस्तों आप क्लियर करते हो, अपने आप में संतुष्ट होते हो, हाँ ये गाय अच्छी नस्ल की है, ये गाय इतना हमें दूध दे सकती है। और अगर आप गाय खरीदना चाहते हो या बेचना भी चाहते हो फिर भी, तो आप क्या करते हो पशुपालक, वहां पे आप गाय भैंस को सबसे बड़ी चीज अडर के ऊपर ध्यान करते हो, यानी कि जो अडर होता है पशुपालक, अडर, मैं आपको अडर के ऊपर काम करते हो अगर आप, आप वहां पर आप अच्छा इनकम कमा सकते हो पशु। जो गाय आपकी दस हजार मान लिया जाए, अगर जो गाय पचास हजार की दोस्तों, ठीक पचास हजार की है, आप अगर उसको सेल करते हो, उसका अडर बनाकर आप सेल करते हो, तो वही गाय साठ से सत्तर हजार रुपये तक का आपका सेल होता है दोस्तों।
आप बताओ दोस्तों, जहाँ पचास हज़ार रुपये की बात है वहाँ सत्तर हज़ार रुपये की बात है, फर्क है ना, बीस हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये फर्क है। तो आप बीस दिन अगर आप इसके ऊपर मेहनत कर देते हो तो आप उससे अच्छा प्राइस में आप उसको बेच सकते हो। अगर आप बेचना नहीं भी चाहते हो पशुपालक भाइयों, आप खुद रखना चाहते हो तो आप इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हो। साथ ही साथ पशुपालक आपको दो चीज और ऐड करना मैं आपको बता रहा हूँ, गेहूं का दलिया, ठीक पशुपालक आपको गेहूं का क्या लेना है, दलिया कितना लेना है, डेली 500 ग्राम। आप 500 ग्राम गेहूं का दलिया ले लें। उसके बाद पशुपालक आपको इसमें ऐड करना है सबसे, यानी जो मैंने आपको फीड बताया 200 ग्राम वाला फीड, आप उस फीड को अच्छे से इस दलिया में पकाएं, यानी कि 500 ग्राम के दलिया में इस फीड को अच्छे से पका लें। आप अपने पशु को सुबह में या फिर शाम में किसी भी फीड में मिला के आप इसको खिला दें, कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी फीड उसको मिला के दे सकते हो। रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा क्योंकि नेचुरल तरीका है, बिल्कुल देसी तरीका और समझाया हुआ तरीका है दोस्तों। मैं आज पार्ट नंबर फोर आपके लिए बनाया दोस्तों, यानी कि इससे पहले मैंने बहुत सारे तरीके बताए, बहुत सारे आपको अच्छे अच्छे जानकारी दिए दोस्तों। तो पार्ट नंबर फोर है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं आपके लिए प्रॉपर अच्छे तरीके से गाइड करता हूँ ताकि आप हर एक फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। चलो भाई ये फॉर्मूला आ गया, चलो सही है, हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। मान लो ये फॉर्मूला देख रहे हैं, चलो ये फॉर्मूला यूज करें, रिजल्ट आना चाहिए। मैं जो आपको फॉर्मूला बताता हूँ रिजल्ट आपको आता है दोस्तों, ठीक पशुपालक भाइयों। तो पशु आपसे निवेदन है, आप इस चैनल पहले विजिट कर रहे हो तो अभी से एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें, इस वीडियो को आप शेयर उन किसान तक जरूर कर दें जिनको ये पशु को ये समस्या है या इनको पशु को अडर बढ़ाना है, उन तक इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें अपने रिश्तेदार दोस्तों तक। दोस्तों आप अगर लाइक करते हो, शेयर करते हो वीडियो को, मैं उससे मोटिवेट होता हूँ और मैं आपके लिए अच्छे अच्छे जानकारी शेयर करता हूँ, इकट्ठा करता हूँ, तो आपको आपको सही और सटीक जानकारियाँ मिल सके दोस्तों। तो ये तरीका से आप गेहूं का दलिया बना के आप दे सकते हो पशुपालन। अब बात करते हैं जी बकरी के ऊपर भी, थोड़ी सी चर्चा हम बकरी के ऊपर भी कर लेते हैं, क्योंकि गाय का हमने देख लिया, भैंस का देख लिया, बकरी का देख लिया। बकरी को भी सेम कंडीशन देना है, लेकिन आपको कितना 50 ग्राम दलिया बनाना है दोस्तों, और 25 ग्राम की मात्रा में आपको फीड, जो मैं आपको फॉर्मूला बताऊं वो फॉर्मूला आपको देना है, ठीक। यानी अगर 100 ग्राम अगर आपने दे दिया दोनों टाइम मिला के अगर आपने बकरी को, ठीक दोस्तों, तो आपकी बकरी भी अच्छा खासा दूध करेगी और अच्छा खासा रिजल्ट वो देगी। आप एक चीज को हर हमेशा याद रखना, जब आपकी गाय ने, गाय या भैंस ने बच्चा दे दिया दोस्तों, ठीक, या बकरी ने, आपको उसी वक्त इस फॉर्मूले को बंद कर देना। बिल्कुल आप इस चीज को नोट कर लो दोस्तों, यानी कि मैं इसको नोट में डाल देता हूं, आप इस चीज को बिल्कुल नोट कर लें। जब गाय ने, भैंस ने, बकरी ने बच्चा दे दिया है, आप इस फॉर्मूले को बिल्कुल वहां पे क्लोज कर दें, यानी कि बिल्कुल उस फॉर्मूले का यूज ना करें। अगर आपको यूज करना भी, अगर आपके पास वो बच रहा है फॉर्मूला, तो आप कितने दिनों बाद यूज करोगे मैं आपको बताता हूं, कम से कम दस दिन बाद। दस दिन बाद। दस दिन मैंने इसलिए बोला क्योंकि आप जानते हो जब पशु बच्चा देती है, डिलीवरी जब होता है पशु का, वहां पे पशु का पूरा बहुत ही ज्यादा कैल्शियम खपत होता है दोस्तों, और पशु यानी कि स्ट्रेस में रहती है, यानी कि तनाव में रहती है, चिड़चिड़ापन में रहती है, दूध निकालने जाओ चिड़चिड़ापन रहती है, बच्चों को छुओ तो मोह मोह करती है दोस्तों, बहुत स्ट्रेस में रहती है। जब पशु आपकी जो आपकी गाय है, भैंस है, शांत हो जाए, जब नॉर्मल हो जाए, जब वो अच्छा खासा खाने पीने लगे या बकरी, उसके बाद आप इस फॉर्मूले को फिर से स्टार्ट कर दें। जो आपके पास बचा हुआ फॉर्मूला है आप इसको रेगुलरली देना शुरू कर सकते हैं। इसी से रिजल्ट आपको देखने को बहुत ज़बरदस्त मिलेगा। अगर आपने पशु को कीड़े मारने की दवाई नहीं दिया दोस्तों, ठीक, कीड़े की दवाई अगर आपने नहीं दिया तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप कीड़े मारने की दवाई सबसे पहले अपने पशु को डिवार्मिंग करवा लें। आप अपने नज़दीकी जो पशु चिकित्सालय है वहाँ से आप ले सकते हो, फेनबेंडाजोल, एल्बेंडाजोल ले सकते हो दोस्तों। और साथ साथ दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको हर हमेशा समझता हूँ सर जी आप नीम का पत्ता ले लो, नीम का पत्ता कम से कम ढाई सौ ग्राम दे दो दोस्तों, ठीक। कम से कम नीम का तेल आप दे दो दोस्तों, जो कि बहुत नेचुरल तरीका है, उससे भी आप डिवार्मिंग कर सकते हो अपने पशु का। इस तरीके से आप बहुत अच्छा रिजल्ट ले सकते हो। उसका कोई सा भी एक कंपनी का लीवर टॉनिक आप उठा के दे दो, कोई सी भी कंपनी जो अच्छी ब्रांड हो, जो सबसे ज़बरदस्त कंपनी हो, आप उसका लीवर टॉनिक दे दो। अब बात करते हैं, बहुत सारे लोग आप कमेंट्स करो सर इसमें सर विटामिन एच दे सकते हैं कि नहीं दे सकते, यानी कि विटामिन एच, मैं आपको बता दूं विटामिन एच, ठीक दोस्तों, ये विटामिन एच एक सिरप है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो एक इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम जो कि हज़ार लाखों के पावर में होता है दोस्तों, यानी कि जो इसकी मात्रा होती है बहुत अधिक होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं विटामिन एच। ये विटामिन एच किसी भी कंपनी का, इंटास का भी हो सकता है या किसी भी बिरवे कंपनी का, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो। इसको कोई आर्डर टोन बोलता है, यानी आर्डर टोन इसको बोलते हैं कोई कोई, यानी कि इसको बोल सकते हैं आर्डर टोन के लिए बोल सकते हैं। तो जो भी भाई देखिए विटामिन एच दे रहे हो तो आप इस फीड के साथ अगर चाहते हो विटामिन एच देना, तो मैं आपको बता दूं, आप फीड को कभी भी दे दो, ठीक सर जी, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। लेकिन कोशिश करें जब आप विटामिन एच अगर आप दे रहे हो पशु को, एक चीज़ को आप याद रखना कि पशु को दोपहर के समय आप विटामिन एच देना, जितनी मात्रा में देना हो, चाहे बीस एम एल में देना हो या फिर आपको दस एम एल में देना हो या बीस एम एल में देना हो, कब देना आपको मैं आपको बताता हूँ, दोपहर के समय देना। इस फॉर्मूले को देने के तीन घंटे के बाद आपको देना है, ठीक दोस्तों, तो रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये तरीके हम आगे बढ़ सकते हैं दोस्तों। मैं आपको बताना चाहता हूँ वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप इस चैनल पहले विजिट करते हो प्यार से लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस चैनल के माध्यम से आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है, मिलती रहेगी। धन्यवाद किसान साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप मुझे आगे दें। जय हिंद, वंदे मातरम, राधे।